तो हेलो बच्चों, नमस्कार। जिन बच्चों ने बिल्कुल भी तैयारी हिंदी की नहीं की हुई है, वे बच्चे सारे जितने भी कमज़ोर छात्र हैं, जिन्होंने हिंदी को पढ़ा भी नहीं है, देखा भी नहीं है और अभी वो तैयारी करना चाहते हैं और अभी आपका जो एग्ज़ाम है वो 16 फरवरी से हिंदी का पेपर आपका कंफर्म हो चुका है। 16 फरवरी से आपका पेपर होगा, ठीक है। तो अगर आपको इतने में ही तैयारी करनी है, आपने कोई भी तैयारी नहीं की है, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। आपको इस वीडियो में आपकी हिंदी कंप्लीट हो जाएगी। सारे गद्यांश, पद्यांश, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे कुछ मैंने इसमें दिए हैं, इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं जाने वाला है अगर आप इस वीडियो को देख लेते हो, ठीक है। मैं तो यह भी कहूँगी इस वीडियो को आप डाउनलोड कर लीजिएगा और चाहे इस वीडियो से आप नोट्स बना लीजिए, ठीक है। आपका पूरी हिंदी कंप्लीट होगा और, और 110% की मैं गारंटी लेकर कहती हूँ, इस वीडियो को देखने के बाद आपकी हिंदी कंप्लीट हो जाएगी और आप पेपर देकर आओगे तो खुद कमेंट करके कहोगे कि सच में मैम आपने जो भी प्रश्न दिया था, जो भी गद्यांश दिया था, जो भी पद्यांश दिया था, जो निबंध दिया था, उसी में से सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये मैं खुलकर कहती हूँ आपको, अगर आप पेपर देकर आओगे तो अगर आपने ऐसा कमेंट नहीं किया तो फिर आप कहिएगा कि मैंने क्या कहा था, ठीक है। और हिंदी की तैयारी कंप्लीट करें और इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगी है, तो कम से कम आप लोग 1000 लाइक इस वीडियो पर ज़रूर दीजिए, फिर जाके मुझे भी अच्छा लगेगा कि सच में मेरा ये वीडियो सभी के काम आया है और मैं सभी की हेल्प कर रही हूँ, ठीक है। इतना आप लोग ज़रूर करें, भूला मत करिए, लाइक करें। जितना जल्दी इस वीडियो पर 1000 लाइक आएगा उतना जल्दी मैं आपको को सामाजिक विज्ञान का, विज्ञान का, मैथ का सारे इंपॉर्टेंट जो दे दूंगी, जिससे बाहर आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं जाएगा और बहुत ही कम पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको 1000 लाइक देना होगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको देखिए, सबसे पहले तो पूछा जाता है क्वेश्चन 20 नंबर का, ठीक है। 20 प्रश्न होंगे और 20 नंबर होगा, ठीक है, जिसके लिए आपका ओ एम आर सीट मिलेगी आपको और आपको इस तरह से ऑप्शन रहेगा, ठीक है। जैसे पहला ऑप्शन, ठीक है, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हो, ऐसे ऐसे करके गोला रहेगा, ठीक है। अगर जिसको नहीं पता है वो एक बार ज़रूर देख ले। और मान लीजिए कि आपने पढ़ा हिंदी का प्रथम उपन्यास है, ठीक है, आपने पढ़ा और इसमें परीक्षा गुरु जो है हिंदी का प्रथम उपन्यास है, तो आपका पहला ऑप्शन ही सही है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे यहाँ चार ऑप्शन जो हैं, यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन जो है उसी को गोला बना देना है, ठीक है, ऐसे गोला बना देना है। ये चीज़ आप समझ गए। दूसरा आप देख लो, जैसे हिंदी की प्रथम कहानी है तो हिंदी की प्रथम कहानी है इंदुमती, ठीक है, इंदुमती हिंदी की प्रथम कहानी है। ये क्या है, दूसरा ऑप्शन है। ध्यान से टिक ध्यान से लगाइएगा। ओ एम आर सीट को भरने में अगर आपने दो गोले में भर दिया, ठीक है, दो गोले में ब्लैक ऐसे कर दिया, तो फिर वो क्वेश्चन आंसर आपका गलत हो जाएगा पूरा कंप्लीटली, ठीक है। और ना ही आपका वहाँ पर वाइट न लगेगा ना ही कुछ, क्योंकि O M R sheet computer के द्वारा चेक होगी, उसमें आपका कुछ भी नहीं चलेगा। आपको इसलिए ध्यान से करना होगा कि कौन सा है। अब इसमें देखिए इंदुमती है, इंदुमती का दूसरा ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको इस तरह से गोला भरना है दूसरा, ठीक है।
देख लीजिए, ऐसे ही आपको भरने हैं। फिर आपको यहाँ से भी एक नंबर मिल गया, यहाँ से भी एक नंबर मिल गया, ठीक है। ऐसे ही आपको बीसों क्वेश्चन करने हैं। तो यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन आप देखोगे, निम्न में से कौन सी शुक्लयुग की पत्रिका है? तो निम्न में से कौन सी शुक्लयुग की पत्रिका है? तो हंस जो है आपका सही ऑप्शन होगा। ऐसे ही आपको ध्यान से क्वेश्चन को करना है। और जो यहाँ पर क्वेश्चन दिए गए हैं इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं आने वाला है, सारे क्वेश्चन इसी में से पूछे जाएंगे, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, सारे गद्यांश पद्यांश इसी में आपको मिल जाएंगे। तो निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। अशोक के फूल हजारी प्रसाद द्विवेदी का निबंध संग्रह है और डॉक्टर रामकुमार वर्मा ख्याति प्राप्त कहानीकार हैं। तो यहाँ पर आपको सही ऑप्शन यहीं पर मिल जा रहा है, ठीक है। अशोक के फूल हजारी प्रसाद द्विवेदी का निबंध है, ठीक है, इसी को आप सही कर दोगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखोगे, घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक हैं, ठीक है, घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक हैं। तो घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक कौन हैं? तो राहुल सांकृत्यायन जो हैं वह घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक हैं, ठीक है। सारे जो इम्पोर्टेंट यहाँ पर रचनाएं हैं, इम्पोर्टेंट लेखक हैं, सभी मैंने यहाँ पर दे दिया है। ठूठा आम किसकी रचना है? तो ठूठा आम जो है वह भगवत शरण उपाध्याय की रचना है, ठीक है। इसको भी याद कर लीजिएगा, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तैयार कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, एकांकी सम्राट कहा जाता है। तो एकांकी सम्राट किसे कहा जाता है? तो एकांकी सम्राट जो है रामकुमार वर्मा को कहा जाता है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन, नागरी प्रचारणी सभा के संस्थापक थे। तो नागरी प्रचारणी सभा के संस्थापक जो थे वो थे श्याम सुंदर दास, ठीक है। श्याम सुंदर दास नागरी प्रचारणी सभा के संस्थापक थे। उसने कहा था किस विधा की रचना है? उसने कहा था जो है वह कहानी विधा की रचना है। अगला देखिए, नई कविता का प्रवर्तक माना जाता है। तो नई कविता का प्रवर्तक किसे माना जाता है? अज्ञेय को, या फिर धर्मवीर भारती को, या फिर राम स्वरूप चतुर्वेदी को, या फिर रामधारी सिंह दिनकर को। तो यहाँ पर सही ऑप्शन अज्ञेय है, ठीक है। अज्ञेय को नई कविता का प्रवर्तक माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, त्यागपत्र के रचनाकार हैं। तो त्यागपत्र के रचनाकार जो हैं वह हैं जैनेन्द्र कुमार, ठीक है, जैनेन्द्र कुमार सही ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन देखिए, कामायनी महाकाव्य के रचयिता हैं। तो कामायनी महाकाव्य के जो रचयिता हैं वह जयशंकर प्रसाद सही ऑप्शन है, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अनामिका के रचयिता हैं, ठीक है, अनामिका के रचयिता कौन है? तो महादेवी वर्मा है अनामिका के रचयिता, या फिर सुमित्रा नंदन पंत, निराला, या फिर अज्ञेय। तो निराला जो है वह अनामिका के रचयिता हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको 35 क्वेश्चन ऑप्शनली लिए हैं जो कि आप लोगों को तैयार करने हैं। उसके बाद आपको गद्यांश पद्यांश बता देती हूँ जो इम्पोर्टेंट है। प्रजा हितैषी समाचार पत्र निकालने वाले हिंदी सेवी थे। तो प्रजा हितैषी समाचार पत्र निकालने वाले हिंदी सेवी थे शिव प्रसाद सितारे हिंद, ठीक है, ये प्रजाहितैषी समाचार पत्र निकालने वाले थे। अगला जो क्वेश्चन है, रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं। तो रानी केतकी के कहानी के लेखक जो हैं ईसा अल्लाह खां, ठीक है, ईसा अल्लाह खां है। अगला, सिंगार रसमंडन के रचनाकार हैं। सिंगार रसमंडन के रचनाकार हैं गोकुलनाथ, विट्ठलनाथ, नाभादास जी, लल्लूलाल। कौन है? तो विट्ठलनाथ सही ऑप्शन होगा, ठीक है। क्वेश्चन, नीरजा के रचनाकार हैं महादेवी वर्मा, तो महादेवी वर्मा आपका सही ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है, जयशंकर प्रसाद की रचना नहीं है। तो जयशंकर प्रसाद की रचना जो है आंसू जयशंकर प्रसाद की है, और लहर जयशंकर प्रसाद की है, झरना ये भी जयशंकर प्रसाद की है, यानी कि यामा जो है वह महादेवी वर्मा की है, जयशंकर प्रसाद की नहीं है, ठीक है। अनघ के रचनाकार हैं। अनघ के रचनाकार कौन है? निराला या फिर जगन्नाथ, सियाराम शरण या फिर मैथिली शरण गुप्त। तो मैथिली शरण गुप्त जो है अनघ के रचनाकार हैं। ठलुआ क्लब निबंध के रचनाकार हैं, तो ठलुआ क्लब निबंध के रचनाकार जो हैं वह गुलाब राय हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है वह आपका रस और तत्सम ये सबसे है, यानी कि वो तो आपका जितना था वह गद्यांश पद्यांश से थे, गद्य साहित्य और पद्य साहित्य से था। अब आपका जो है वो रस अलंकार ये सबसे रस छंद अलंकार तत्सम पर्यायवाची शब्द रूप धातु रूप इससे है, ठीक है। तो शोक विकल रोवहि सब रानी रूस रूप राशि बल तेज बखान। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि सिर्फ आपको दो ही रस पढ़ने हैं, करुण रस और हास्य रस, ठीक है, इसी में से आएगा। तो करुण रस का अर्थ होता है रोना और हास्य रस का हंसना, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, रोना हो रहा है, शोक विकल रोवही सब रानी। तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पर करुण रस होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए, जो सुमिर सिद्धि होय गणनायक करिवर बदन के दोनों चरणों में कितनी मात्राएं हैं। अब मात्राएं मैं आपको बता दूं कैसे गिनना है आप लोगों को। अब जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो, जो सुमिर सिद्धि होय गणनायक करिवर बदन, तो इसमें कितनी दोनों चरणों में कितनी मात्राएं हैं। तो यहाँ पर आपका देखिए जो लगा हुआ है, यानी कि यहाँ पर ये मात्रा होगी, ठीक है, इसको दो गिना जाता है। जहाँ पर छोटी की मात्रा होती है वहाँ पर आपका लघु होता है, और जहाँ पर बड़ी की मात्रा होती है वहाँ पर गुरु होता है, ठीक है। ये गुरु है आपका और इसका मतलब दो होता है, ठीक है। और जहाँ पर लघु लगेगा वहाँ पर एक होगा। जैसे यहाँ छोटा ऊ का मात्रा है सो में एक एक एक, ठीक है, यहाँ पर, और ये गिना जाएगा एक, ठीक है, एक एक गिना भी जाएगा, ठीक है। यहाँ पर भी छोटा का मात्रा है तो लगेगा, फिर तो यहाँ पर ये लगेगा, ठीक है। अब देखिए आपका ये दो गिना जाएगा तो यहाँ पर एक एक दो एक, ठीक है, दो एक तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है, ग्यारह, ठीक है, यहाँ पर ग्यारह हो गया है, ठीक है। अब प्लस, अब इसका गिन लीजिए सबसे पहले, तो एक और यहाँ पर गुरु लगेगा, बड़ा का मात्रा है, यहाँ पर गण अब यहाँ पर देखिए ग ग में लघु लगेगा, ग न न में लघु लगेगा, ना ना में आ की मात्रा है यानी बड़ा है तो लघु गुरु लगेगा, ठीक है। उसके बाद लघु लघु, ठीक है, यहाँ पर लघु लघु, यहाँ पर लघु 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 लघु, ठीक है। अब एक दो, इसको दो गिना जाएगा, चार हो गया, और ये छः और सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, ठीक है। अब तेरह ग्यारह को ऐड कर दीजिए, ठीक है, ठीक है। तेरह तीन एक चार हो गया, एक एक दो हो गया, ठीक है। कितना हो गया, चौबीस, ठीक है। इस तरह से आपको सॉल्व करना पड़ेगा। तो यहाँ पर चौबीस जो ऑप्शन है, जो सुमिरत सिद्धि हो, यहाँ पर इसको चौबीस आप सही कर दोगे, ठीक है। इस तरीके से आपको करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, चरण कमल बंदो हरिराई में किस अलंकार की अभिव्यक्ति हुई है, ठीक है। तो आप यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं, आपको श्लेष तो पढ़ना नहीं था, आपको उत्प्रेक्षा, उपमा, रूपक यही तीन तैयार करने थे। तो यहाँ पर देखो उत्प्रेक्षा अगर होता तो मनु मनहु जनु जनहु ये सब ऑप्शन होता, उपमा होता तो सी होता, ठीक है। यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है तो इसका मतलब रूपक है, ठीक है, रूपक टिक कर दो। अगला क्वेश्चन जो है, त्रिफला का समास विग्रह है। तो त्रिफला का जो समास विग्रह है वो होगा तीन फलों का समूह, ठीक है, तीन फलों का समूह। अगला, अग्नि का पर्यायवाची, जैसा कि मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि कम से कम दस पर्यायवाची इंपॉर्टेंट हैं जो आप लोगों को तैयार कर लेने हैं, ठीक है। तो अग्नि का पर्यायवाची है आपका अनल तो है ही, पावक भी अग्नि का पर्यायवाची है, आग भी है, तो उक्त सभी, ठीक है। तो उक्त सभी जो है इसको आप टिक करोगे, उक्त सभी यानी कि तीनों आग का पर्यायवाची है। तो यहाँ पर आपका छठी विभक्ति है और बहुवचन है, ठीक है, इसको आप टिक करोगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, पठतु किस लकार का रूप है? पठतु किस लकार का रूप है? तो आप लोग पठतु और हंस और पठ, ये जब आप पठ और हंस तैयार करोगे फिर आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो यहाँ पर जो लोट लकार है यह आपका पठतु का है, ठीक है, इसको तैयार कर लीजिए। हास्य रस का अस्थायी भाव क्या है? हास्य रस का अस्थायी भाव हास है, ठीक है। प्रत्युपकार में कौन सी संधि है? तो प्रत्युपकार में जो है वह यण संधि है। आप लोगों को सिर्फ यण संधि तैयार करनी है, यण संधि ही पूछा जाएगा। मधुसु शब्द में कौन सी विभक्ति एवं वचन है? तो मधुसु शब्द में आपका सप्तमी विभक्ति एक वचन है, ठीक है, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अगला, संसार का पर्यायवाची है, तो संसार का दुनिया भी है, विश्व भी है और भूमंडल भी है, यानी कि इनमें से सभी जो ऑप्शन है वह सही है, ठीक है। उसके बाद पठ धातु लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन में रूप बनेगा, तो इसका बनेगा आपका पठ जो है वह बिल्कुल सही ऑप्शन होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे।
तो वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि आपको इसमें सभी चीज़ें मिलेंगी। और कपड़ा का तत्सम है करपट, ठीक है, कपड़ा का तत्सम करपट है। करुण रस का अस्थायी भाव क्या है? करुण रस का अस्थायी भाव शोक है, ठीक है। और अगला है आहुति सी गिर चढ़ी चिता पर उठी ज्वाला सी में कौन सा अलंकार है? तो इस अलंकार जो है यहाँ पर आप देखोगे ज्वाला सी, सी लगा हुआ है, इसका मतलब ये उपमा है, ठीक है, तो उपमा अलंकार पर टिक कर दोगे। उसके बाद हस धातु लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में रूप बनेगा। तो हस धातु लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में रूप होगा, तो इसमें होगा हसत जो है वह आपका एक वचन रूप होगा लोट लकार में, ठीक है। और उसके बाद आता है आपका तत्सम, ठीक है। तत्सम में जेठ का तत्सम है, ऐसा तत्सम है तो ज्येष्ठ, ठीक है, जो संस्कृत का शब्द होता है वो आपका तत्सम होता है, जो हिंदी का शब्द होता है वह तद्भव होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ज्येष्ठ जो है यह आपका तत्सम है। अगला देखिए, क्रोध का पर्यायवाची है, ठीक है, क्रोध का पर्यायवाची है कुपित, ठीक है, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब इसके बाद आपका जो है संस्कृत प्रश्नोत्तर आता है, उसको देख लीजिए। तो यहाँ पर मैंने संस्कृत का जितना भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है 2023 में जो पूछा जाएगा, ठीक है, और 100% इसी में से पूछा जाएगा। सिर्फ आपके यहाँ पर 11 क्वेश्चन मैंने दिए हैं संस्कृत के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर के लिए, ठीक है, बस इतना ही 11 क्वेश्चन अगर आप याद कर लेते हो तो पूरी गारंटी है कि आप पूरा क्वेश्चन करके आओगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वाराणसी कस्या नद्या कुले स्थिता, तो वाराणसी गंगाया कुले स्थिता, कितना सिंपल है, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ कस्या की जगह पे गंगाया लगाना है, ठीक है। का नगरी विविध धर्माणा संगम स्थली अस्ति, तो वाराणसी नगरी, बस वाराणसी यहाँ पर लगा देना है, का की जगह पे वाराणसी लगा देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कुत्र मरणम मंगलम भवति, कहाँ पर मरना मंगलमय होता है? तो वही है वाराणसिया मंग, मरणम मंगलम भवति, वाराणसी में मरना मंगल होता है, ठीक है। वीर केन पूज्यते, वाराणस्या कति विद्यालय सन्ति, यानी कि वाराणसी में कितने संस्कृत विद्यालय हैं, ठीक है, कितने विश्वविद्यालय हैं, ठीक है। यहाँ पर विश्व लिखना भूल गया है, तो यहाँ पर कितने विश्वविद्यालय हैं, तो वाराणस्या त्रयः विश्वविद्यालय सन्ति, ठीक है, तीन विश्वविद्यालय हैं वाराणसी में। उसके बाद वीर केन पूज्यते, तो वीर वीरेण पूज्यते, ठीक है। और पुरुराजः कह आसीत्, पुरुराज कौन थे? पुरुराजः भारतस्य एक वीर नृप है, यानी भारत के एक वीर राजा थे, ठीक है। और ग्रामीण ग्रामीणान कह उपहसत, ग्रामीण क्यों हंसता है? एकः नागरिकः ग्रामीणान उपाहसत, ठीक है। अगला जो है चंद्रशेखर कह आसीत्, चंद्रशेखर कौन थे? तो चंद्रशेखर एक प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्त आसीत्, ठीक है। अस्माकं संस्कृति कीदृशी अस्ति वर्तते, अस्माकं संस्कृति सदा गतिशीला अस्ति वर्तते, ठीक है।
गृहे सतः मित्रम किम अस्ति? गृहे सतः मित्रम किम अस्ति? गृहे सतः मित्रम भार्या अस्ति। किम नु हित्वा सुखी भवेत्? मनुष्यम लोभम हित्वा सुखी भवेत्। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है हमारा महत्वपूर्ण गद्यांश जो कि आप देख सकते हो विश्वास पात्र को करना चाहिए, ठीक है। तो विश्वास पात्र मित्र को यह करना चाहिए। एक ये आपका मित्रता से है, एक कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है, ये आपका मित्रता से है, ठीक है। ये दोनों आपको तैयार कर लेना है, मित्रता पाठ से है जिसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। और अगला जो है रोहतास दुर्ग कहाँ अंत था, इस गद्यांश को तैयार कर लेना है। और हे भगवान तब के लिए विपद के लिए बना रही हूँ तक, ठीक है। ये आपका ममता से है, ठीक है, ये ममता से है, इसको तैयार कर लीजिएगा। यह एक नैतिक आवश्यक हो गया है, ठीक है, भारतीय संस्कृति से है। अगला जो है कितना जीवन बरस पड़ा नाम नहीं लेती, ये जो है अजंता से है, ठीक है, इसको तैयार कर लीजिएगा। तो चार जो आपके बुक में सिलेबस में है चार, उसमें से बस आपका यही जो गद्यांश है, यही है गद्यांश है, वही इंपॉर्टेंट है जो कि आपका पूछा जाएगा, ठीक है। और कुछ भी गद्यांश आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, बस इतना अगर आप तैयार कर लेते हो तो आप गद्यांश को पूरा करके आओगे, ठीक है। यहाँ पर महत्वपूर्ण पद्यांश है चरण कमल बंदो हरिराई, ठीक है, ये आपका जो है पद से है तो इसको तैयार कर लीजिएगा। अभिगत गति का सगुण पद भाव, ये भी आपका पद से है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए रानी मैं जानी अजानी भयो, ये आपका वनपथ पर से है। शीश जटा उर्बाहु विशाल, यह भी वनपथ पर से है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सोहत ओढ़े पीत पटु श्याम सलोने गात, ठीक है, ये आपका जो है भक्ति से है, ठीक है। उसके बाद देखिए निर्भय स्वागत करो मृत्यु का, यह वस्त्र भाकर, ठीक है, ये आपका स्वदेश प्रेम से है, इसको तैयार कर लीजिएगा। तो यहाँ पर कुल आठ जो पद्यांश हैं वो आपको तैयार करने पड़ेंगे क्योंकि इनमें से कोई भी पूछा जा सकता है, ठीक है। इससे बाहर नहीं जाएगा, ये मेरी गारंटी 110 परसेंट की है। अगर आप इतना तैयार करते हो तो आपको और कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। इतना आप बिना हिचकिचाहट के इतना तैयार करो, पूरी गारंटी के साथ बोलती हूँ कि इससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा, ठीक है। सच्चा प्रेम वही होती है, ये आप तैयार कर लो, ठीक। ये भी आपका स्वदेश प्रेम से है। चाह नहीं सुरबाला के गहनों में गुथा जाऊं, यह भी आपका जो है से है, जिसके लेखक हैं माखनलाल चतुर्वेदी और इसमें जो है युग चरण से लिया गया है, इसको भी आपको लिख देना है, ठीक। वाराणसी सुविख्याता बहुप्रशंसन्ति, ठीक है, ये बहुत बार पूछा गया है और इस बार भी पूरा पूरा गारंटी है कि पूछा जाएगा, ठीक है। आप इसको जरूर तैयार कर लेना। वाराणस्या प्राचीन कालादेव प्रचलित, इसको तैयार कर लीजिएगा। ऐसा नगरी पारसी भाषाया कारित है, ये भी वाराणसी से है, ठीक है। यम नगरी, यह भी वाराणसी से। एकदा वह वह, यह भी वाराणसी से है, ठीक है। ये आपका भारतीय संस्कृति उन्नति कर्तव्य, यह आपका जो है भारतीय संस्कृति से है। अस्माकम संस्कृति, यह भी भारतीय संस्कृति से है। ऐसा कर्म वी, वीराणाम सर्वत्र प्रसरित, इसको भी तैयार कर लेना है, ठीक है। तो ये आपके संस्कृत गद्यांश हो गए, इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं जाएगा।
और अगला जो है महत्वपूर्ण संस्कृत पद्यांश, ठीक है, महत्वपूर्ण संस्कृत पद्यांश क्या है, मरणम मंगलम केन मीयते, ठीक है, ये आपका वाराणसी से है, इसको तैयार कर लीजिएगा। वता वा हतो वा प्राप्यस्य विगत जर, इसको तैयार कर लीजिएगा। अगला जो है उत्तरम यत यत्रम संतति। अगला है अपदो दूरगामी ब्रवीतु भवान, ये आपका जो है प्रबुद्धो ग्रामीण से है, ठीक है। और अगला जो है सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः, ये आपका भारतीय संस्कृति से है। और माता गुरुतरा बहुतरी त्रिणात, ये आपका जीवन सूत्रार्थ से है, ठीक है। मानम हित्वा प्रियो भवति, क्रोधम हित्वा न शोचति, ये आपका जो है जीवन सूत्रार्थ से है। ये सारे आपको तैयार करने हैं, इससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा, सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बस इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। आप पेपर देकर आना तो वीडियो को डाउनलोड करके रख लो, ठीक है, पेपर देकर आना, पूरा वीडियो मिला लेना, अगर पेपर में कुछ भी बाहर से आएगा फिर आप कहिएगा। अगला मरणम मंगलम यत्र विभूतिश्च, ये आपका हिंदी महत्वपूर्ण श्लोक है, ठीक है। ये तीन श्लोक आप तैयार कर लो, ठीक है, क्योंकि तीन श्लोक आपके जो है क्वेश्चन में दो श्लोक आपका क्वेश्चन में पूछा जाएगा। तो मान लीजिए कि ये भी आपका क्वेश्चन में आ गया, अगर आप ये तीन तैयार करते हो, ये आपका क्वेश्चन में आ गया है, ठीक है, यानी कि संस्कृत पद्यांश जो पूछा जाता है उसमें दो पूछे जाते हैं, एक अथवा करके एक और, ठीक है। तो मान लीजिए ये दोनों आपका आ गया, फिर भी आपके पास ये बचा रहेगा जो श्लोक पूछा जाता है दो नंबर का, अगर आप इसको लिख देते हो तो आपका दो नंबर कंफर्म हो गया, ठीक है, दो नंबर आपको मिल गए, और जो पद्यांश आया उससे भी आपके मिल गए। अब अगर आप दो याद करके जाते हो तो यही दो हैं, और दोनों मान लीजिए जो आपने याद किया, ऐसा इंसिडेंट भी हो जाता है, जो आपने याद किया दोनों, वही दोनों आपके पेपर में आ गए, फिर आप क्या करोगे, इसलिए आप तीन तैयार करना, ठीक है, दो तैयार नहीं करना है, तीन तैयार करिएगा, ठीक है। चलिए अगला दिखाते हैं आपको। अब यहाँ पर आपको महत्वपूर्ण जीवन परिचय बता देती हूँ। तो ये आपका जयशंकर प्रसाद और आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय आप गद्या गद्य के लिए तैयार कर लीजिएगा, और कवि के लिए सूरदास, महादेव वर्मा, राम नरेश त्रिपाठी, ये तीनों तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला निबंध आप देख लो महत्वपूर्ण, पर्यावरण प्रदूषण जरूर तैयार कर लीजिएगा, भ्रष्टाचार के कारण और निवारण भी तैयार कर लीजिएगा। <clears throat> व्यायाम और स्वास्थ्य बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनके हेडिंग्स आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, क्या क्या हेडिंग्स इंपॉर्टेंट है। और राइटिंग पर सबसे ज़्यादा फोकस कीजिए, क्योंकि राइटिंग बहुत ज़्यादा मायने रखती है। अगर आपकी राइटिंग सुंदर है तो फिर एग्जामिनर आपको नंबर देगा, अगर आप थोड़ा बहुत मिस्टेक भी लिखे हो तो भी। अगर आपकी राइटिंग बिल्कुल भी अच्छी नहीं है तो फिर नंबर आपके कट जाएंगे, इसलिए राइटिंग पर फोकस करिए, ठीक है। कम से कम आपको नौ नंबर पूरे लेने हैं निबंध से। स्वास्थ्य है, विद्यार्थी और अनुशासन पूरी सौ परसेंट के है, ये जरूर पूछा जाएगा। कंप्यूटर भी तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। ये पांच निबंध बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और जितना भी मैंने आपको यहाँ पर दिया है सारे वीडियो, ये सारे इंपॉर्टेंट है। अगर आप तैयार कर लेते हो तो मैं पूरी गारंटी के साथ कहती हूँ कि आप पेपर देकर आना। और इस वीडियो में मैं पूरा जो है आपको प्रश्न दे रही हूँ, अगर इससे बाहर कुछ भी आ गया तो आप आकर वीडियो में कमेंट करके कुछ भी कह सकते हो, ठीक है। तो पूरी गारंटी के साथ बताती हूँ कि ये आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर आप कुछ भी नहीं पढ़े हो तो आप बस पंद्रह दिनों में इतनी ही तैयारी कर लो, आपके सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो तो वीडियो अच्छा लगा हो अगर आप लोगों को, वीडियो में बहुत मेहनत लगती है तो आप लोग इस पर लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और model paper, previous year paper सारे आपको इस पर दिए जा रहे हैं। तो लगातार आप लोग पढ़िए और एग्जाम की तैयारी करिए, क्योंकि एग्जाम आपका नज़दीक आ गया है। 16 फरवरी को आपका एग्जाम है और उसकी तैयारी अच्छे से करिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। धन्यवाद।